नमस्कार दोस्तों, हमारा मन एक छोटे बच्चे की तरह है, एक शैतान बच्चा जो अलग-अलग लोगों को देखकर, अलग-अलग घटनाओं को देखकर उनके बारे में कुछ ना कुछ बोलता रहता है। इसे हम बोलते हैं मन की कमेंट्री। लगातार हमारे मन में कुछ ना कुछ विचार चलते रहते हैं। हम लोगों के साथ अपने आप को जोड़कर अपने पुराने अनुभवों को याद करते रहते हैं। यहाँ तक कि अगर हम किसी मूवी में या टेलीविज़न पर कोई सीन आ रहा है तो उसके साथ भी हम अपने आप को रिलेट करते हैं, उन घटनाओं को अपने आप के साथ जोड़ कर देखते हैं, अपनी अतीत की घटनाओं को याद करते रहते हैं और उसके कारण हम अपने वर्तमान में भी दुखी रहते हैं। तो इसके लिए हम क्या करें? ये जो लगातार हमारे मन में बातें चलती रहती हैं और उन्हें याद कर कर के हम दुखी होते रहते हैं, उसे रोकने के लिए क्या करें? दोस्तों, इसे हम ऐसे समझते हैं कि जब हम लगातार पुरानी यादों को इकट्ठा करते जाते हैं तो हमारी मेमोरी फुल हो जाती है। तो जब आपके कंप्यूटर की या फ़ोन की मेमोरी फुल हो जाती है तो आप क्या करते हैं? पुरानी चीज़ों को, अनवांटेड चीज़ों को जो आपके काम की नहीं, उन्हें डिलीट कर देते हैं। ठीक यही चीज़ हमें अपने आप के साथ करनी है। तो ऐसी पुरानी बातें जिन्हें याद करके कोई फ़ायदा नहीं, हमें दुख होता है, उन यादों को हम डिलीट कर दें। लेकिन हमारी बॉडी में ऐसा कोई स्विच नहीं बना है, तो हम अपनी यादों को डिलीट करने के लिए अपने सबकॉन्शियस माइंड को यूज़ कर सकते हैं। सबकॉन्शियस माइंड को आप जैसा जैसा कहेंगे वो बिल्कुल एक आज्ञाकारी बच्चे की तरह उसे मानेगा। और सबकॉन्शियस माइंड को जागृत करने के लिए योग निद्रा से अच्छा कुछ भी नहीं। योग निद्रा में आप जो भी संकल्प लेंगे, जिन यादों को आप मिटाना चाहते हैं, उन्हें उस संकल्प में शामिल करें और सीधे-सीधे अपने अवचेतन मन में भेजें। जब आप लगातार उसी संकल्प को बार-बार दोहराएंगे तो ये यादें, पुराने जख्म, पुरानी जो ऐसी मेमोरीज़ हैं जो हमें दुख देती हैं, उन्हें मिटाने में ये बहुत सहायक होगा। आपकी हीलिंग होगी, मन से जो अनचाहे विचार हैं वो पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगे। तो आप योग निद्रा का अभ्यास करें और उसके मैजिक को देखें। आपको अनचाहे विचारों से छुटकारा दिलाने में योग निद्रा बहुत मदद करेगी। यानी ये आपके विचारों के जड़ पर काम करेगी। जिस जड़ के कारण ये विचार उत्पन्न होते हैं, पैदा होते हैं, उस जड़ को ही ये समाप्त कर देगी, पूरी तरह से मिटा देगी और फिर कभी ये विचार आपको परेशान नहीं करेंगे। तो योग निद्रा करके देखें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मुझे पूरा विश्वास है आपके एक्सपीरियंस बहुत कमाल के होंगे। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।